ये बहुत लंबे समय पहले शुरू हुआ था, जी हाँ। तो एक्चुअली में यहाँ पे हम बात करने वाला है कि samsung के फोन्स में आजकल आप लोग बहुत सारे लोग यहाँ पर इश्यूज को रिपोर्ट कर रहे हैं कि हैंग हो रहा है और खुद ब खुद ही फोन रीस्टार्ट हो जा रहा है। हम लोग इसके ऊपर कुछ कुछ बातें करने वाले हैं कि क्या एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम्स है, चिपसेट के अंदर प्रॉब्लम है, मदरबोर्ड के अंदर प्रॉब्लम है, यूआई के अंदर प्रॉब्लम है, किसके अंदर प्रॉब्लम है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा एग्जैक्टली कि यहाँ पे samsung के फोन्स के साथ प्रॉब्लम क्या हो रही है और यहाँ पे samsung को इस पे क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि जो प्रॉब्लम, कॉमन मेजर प्रॉब्लम जो दिख रही है samsung के एम सीरीज में सबसे ज्यादा देखने को मिल रहा है, लेकिन मैं ये एम सीरीज नहीं बोलूंगा कि ये पहला फोन है। samsung ग्रैंड से ये कहानी शुरू हुई है, ग्रैंड प्राइम, नियो, ऐसे बहुत सारे हैं। इनफैक्ट जे सीरीज में भी हम लोगों ने ये इश्यूज देखे हैं जहां पर फोन अचानक से फ्रीज होता है और फिर रीस्टार्ट हो जाता है खुद ब खुद ही। तो ये प्रॉब्लम किस में है? चिपसेट में है, मदरबोर्ड में है, यूआई में है, सॉफ्टवेयर में है। अब उसी के साथ अगर हम बात करें तो ग्रैंड ही नहीं, अभी के फिलहाल के एम सीरीज में भी ये प्रॉब्लम देखे गए हैं। M thirty, M thirty one S, मतलब एम सीरीज में, ए सीरीज में भी देखे जा रहे हैं ये प्रॉब्लम्स। तो चक्कर क्या है कि samsung के फोन में यहाँ पे दिक्कत और गड़बड़ी क्या आ रही है? तो मैं आपको बता दूं कि ग्रैंड सीरीज में कुछ फोन्स में यहाँ पर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के चिपसेट्स भी इस्तेमाल किए गए थे और एम सीरीज या फिर अगर हम दूसरे वाले चिपसेट्स की, दूसरे वाले जे सीरीज ये हैंडसेट्स की अगर हम बात करें और samsung के ए सीरीज, अलग-अलग यहाँ पर अगर मिक्सचर देखें तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन को छोड़ करके यहाँ पर एक्सिनस के भी यहाँ पर चिपसेट्स इस्तेमाल किए गए थे, मेजोरिटी में नाइन सिक्स डबल वन दिया गया था। अब बात होती है कि ये प्रॉब्लम्स बेसिकली है क्या। अब यहाँ पर जो ये प्रॉब्लम होती है samsung की, samsung नहीं बोलूंगा कि अभी जब से यूआई बने हैं या फिर सॉफ्टवेयर को कस्टमाइज या फिर बनाया गया है तब से उसके अंदर एक फीचर शुरू से ही है। फीचर नहीं बोलूंगा कि स्मार्टली उसे इनेबल किया गया है। जब भी उस सॉफ्टवेयर को लगेगा कि आपका फोन यहां पर आपका हार्डवेयर उतना इनफ कैपेबल नहीं है चीजों को हैंडल करने के लिए, फिर कहीं ना कहीं शायद उसके ऊपर ओवर बर्डन पड़ रहा है, बर्डन पड़ रहा है, लोड बढ़ रही है, तो सॉफ्टवेयर इतना स्मार्ट है फ्रॉम the day one कि वो सारी चीजों को खुद ऑप्टिमाइज करके बंद कर देता है और आपके सिस्टम को रिबूट कर डालता है। ये कब कब होता है? जब आपका, अब आप हैवी एप्लीकेशन चला रहे हो और आपका रैम शायद इनफ ना हो उसको हैंडल करने के लिए। दूसरी चीज, बैकग्राउंड में बहुत सारे चल रहे हो एप्लीकेशंस। तीसरी चीज, शायद बग वगैरह हो। ये ऐसी छोटी मोटी चीजें होती है जिसकी वजह से सॉफ्टवेयर जो होता है वो स्मार्टली सारी चीजों को किल करके उसे रिस्टार्ट कर देता है ताकि वो खुद को सर्वाइव कर सके। क्योंकि जैसे हम इंसान में कैसा होता है कि हमें भूख लगी है तो भाई हमें जिंदा रहने के लिए कुछ तो करना होगा। तो वैसे ही अगर हम इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की बात करें या फिर सॉफ्टवेयर की बात करें, एआई की बात करें, तो उसे भी इसी प्रकार बनाया जाता है कि at the end of the day वो सर्वाइव होना चाहिए। तो यहां पर सॉफ्टवेयर भी खुद ब खुद ही अपने आप को रिपेयर करना चालू कर देता है। तो ये बात हुई कि प्रॉब्लम्स ऐसे ऐसे होता है और इसकी वजह से रीस्टार्ट होता है। तो अगर हम ग्रैंड सीरीज में जाएं, पुराने वाले आज से सात आठ साल नौ साल पहले जाएं, तो मुझे कहीं ना कहीं इस बात में सच्चाई लगती है कि हाँ भाई रैम का प्रॉब्लम हो सकता है, ऑप्टिमाइजेशन की प्रॉब्लम्स हो सकती है, इसकी वजह से samsung के फोन्स यहाँ पे रीस्टार्ट हो जाते हैं। अब क्यों ये चीज बोल रहा हूँ, क्योंकि उस समय में फोन के अंदर ही आपको एक डेढ़ जीबी या फिर दो जीबी, मतलब दो जीबी तो बहुत ही कम, ग्रैंड में जहां तक मुझे याद है वन पॉइंट फाइव जीबी यहाँ पर आपको देखने को मिलता था रैम। तो इसकी वजह से जो रैम की जो वेरिएशंस जो होते थे, वेरिएंट जो होते थे, वो भी अभी इतना जितना लेटेस्ट है L P D D R four X, उतना लेटेस्ट उस समय नहीं होता था। तो कहीं ना कहीं मैं इस चीज से उस वक्त सहमत था कि भाई रैम इनफ कैपेबल नहीं है, इसकी वजह से सॉफ्टवेयर अपने आप को ऑप्टिमाइज या फिर अपने आप को रिकवर करने के लिए सारे सिस्टम को बंद करके उसे रीस्टार्ट कर देता है। लेकिन आज के वक्त में जहां पर M series, A series, Qualcomm Snapdragon के 700 सीरीज के चिपसेट्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो और रैम भी अगर हम बात करें तो चार जीबी मिनिमम है, छह जीबी आठ जीबी तक भी रैम हमने देखे हैं एम सीरीज में और ए सीरीज में, फिर भी ये प्रॉब्लम एग्जिस्ट कर रहा है। तब जाकर के दिमाग में एक नॉक सी आवाज आती है, ठक ठक, जी हाँ, कि भाई कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। क्योंकि अगर ये रैम वाली इशू थी तो ये पहले के समय में इस बात में सच्चाई थी, लेकिन अभी के समय में 2021 में भाई साहब अभी तो रैम भी तगड़ा मिल रहा है, चिपसेट भी सही है, तो गड़बड़ी कहां है? तब यहां पर क्लिक होता है दो चीजें, पहली चीज हार्डवेयर या फिर सॉफ्टवेयर। तो यहां पे मैं आपको बता दूं कि अगर सॉफ्टवेयर में अगर प्रॉब्लम होती तो samsung के जो गैलेक्सी सीरीज, जो नोट सीरीज आते हैं, अल्ट्रा सीरीज आते हैं, एस सीरीज आते हैं, उसके अंदर भी ये प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलता है। लेकिन ये प्रॉब्लम उन हैंडसेट्स में हमको देखने को नहीं मिली है कि वहां पर फोन को वो खुद ब खुद ही रिबूट कर डाले, तो ऐसी वाली प्रॉब्लम्स हमें देखने को नहीं मिले हैं उन हैंडसेट्स में। अगर एम सीरीज की बात करें तो samsung के एम सीरीज में ये मेजॉरिटी ऑफ द प्रॉब्लम्स देखे गए हैं, ए सीरीज में देखा गया है, तो जिसकी वजह से फिर जाके दूसरी चीज क्लिक होती है, भैया हार्डवेयर मतलब मदरबोर्ड। चिपसेट तो वही है, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सेवन ट्वेंटी जी अगर हम बात करें, या फिर सेवन हंड्रेड सीरीज की, सिक्स हंड्रेड सीरीज की, या फिर अगर हम एक्सिनस की बात करें तो नाइन सिक्स डबल वन, वही चिपसेट अलग-अलग हैंडसेट्स में भी इस्तेमाल किए गए हैं। तो फिर यहां पे क्यों ये अटक रहा है या फिर रीस्टार्ट क्यों कर रहा है? तब यहां पे क्लिक होता है कि भाई अगर महंगे वाले फोन में ये प्रॉब्लम्स एरर्स नहीं है तो software is not a concern, chipset is not a concern, RAM is not a concern. तो कंसर्न क्या है? कंसर्न है मदरबोर्ड। जी हाँ, कहीं ना कहीं अब लग रहा है कि samsung अपने बजट सेगमेंट फोन्स में यहां पर चिपसेट्स तो सब कुछ ये सब सही दे देते हैं, लेकिन मदरबोर्ड में शायद कुछ ऐसे कंपोनेंट्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो कि बहुत ही लो ग्रेड के हैं। अब लो ग्रेड की होने की वजह से यहां पर ऐसा क्या होता है कि भाई साहब ये चीज बार-बार होने लगता है। अब कोई भी जब इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनता है तो उसके अंदर बहुत सारी चीजें होती है, आईसी होता है, ट्रांजिस्टर्स होते हैं, बहुत अलग-अलग तरह की चीजें, सिलिकॉन्स होते हैं, बहुत तरह का चीजों को मिला करके कॉम्बिनेशंस करके उसका एक बॉडी, एक, एक, एक मदरबोर्ड तैयार किया जाता है। तो हर चीज में जब भी पावर सप्लाई होती है तो पावर सप्लाई के साथ वहां पे हीट जनरेट होता है, बिकॉज ये फिजिक्स का एक सिंपल सा लॉ है कि जहां पर से भी पावर मूव ऑन होगा वहां पर हीट एमिट करेगा, हीट वहां पे जनरेट होगी। और जब हीट जनरेट करेगी तो बट ऑब्वियस है कि कुछ ना कुछ कंपोनेंट्स ज्यादा गर्म होंगे, कुछ कंपोनेंट्स कम गर्म होंगे। तो कहीं ना कहीं मेरा ही पर्सनली मानना है कि samsung के फोन्स में ये जो प्रॉब्लम आ रही है, ये हीट जो एमिट हो रही है फोन को इस्तेमाल करते वक्त, उस दरमियान में मदरबोर्ड में कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स हैं जो कि शायद लो ग्रेड के हैं और उनकी हीट सहने की क्षमता जो है उतनी ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, जिसकी वजह से वो हीट को मेंटेन या मैनेज करने के लिए सीपीयू और सॉफ्टवेयर ये सारी चीजें जब उन्हें लगता है कि ये टेम्परेचर हमारे हाथ के बाहर जा रहा है, हमारे सिस्टम के कंट्रोल के बाहर जा रहा है, तो जाकर के ये पूरा सिस्टम को रिबूट कर देता है। तो अगर ये कारण है, अगर सारी चीजों का निचोड़ निकालें और अगर ये कारण है, ये रीजन है कि samsung के फोन्स हैंग हो रहे हैं और रिबूट हो जा रहे हैं खुद ब खुद ही, तो ये एक बहुत बड़ी मेजर कंसर्न है, क्योंकि samsung जैसी बड़ी ब्रांड से हम ऐसी चीजों का उम्मीद नहीं कर सकते हैं। अब इसके पीछे कारण भी क्यों ना हो और एक उम्मीद भी क्यों ना हो, क्योंकि samsung की अगर हम बात करें तो samsung यहां पर आपसे पैसे भी कम नहीं ले रहा है। जैसे कि मेरे पास यहां पर अभी samsung का ए फिफ्टी टू है, जी हाँ, फोन की कीमत है तीस हजार रुपए, क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का सेवन ट्वेंटी जी का चिपसेट है, नो डाउट नॉक्स की सिक्योरिटी है, एक हार्डवेयर बेस्ड सिक्योरिटी सिस्टम इसके अंदर दिया गया है, एनएफसी है इसके अंदर, डिस्प्ले की क्वालिटी काफी अच्छी है, मुझे पंची कलर्स कैमरा के अच्छे लगते हैं, मतलब कैमरा ओवरऑल बढ़िया है, यूआई बहुत ही सॉलिड है। एक मतलब सिक्योरिटी के मामले में बोलूंगा कि भाई मेरे से पांच हजार रुपए अगर samsung ऊपर का ले रहा है दैट इज वर्थ, क्योंकि samsung है, सिक्योर्ड है, डेटा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, तो इस चीज को मैं समझ सकता हूं। लेकिन फिर भी अगर आप देखने जाएंगे तो सेवन ट्वेंटी जी चिपसेट हमने यहाँ पे पंद्रह सोलह हजार में भी देखे हुए हैं। जी हाँ, सेवन ट्वेंटी जी चिपसेट पंद्रह सोलह हजार में भी देखे हैं। इनफैक्ट इसके साथ जो चार्जर मिलता है वो भी मिलता है आपको यहाँ पे पच्चीस वॉट का। मतलब आप एक सोचो एक चीज को कि हम इतना कुछ जानने के बावजूद भी samsung पे भरोसा इसलिए करते हैं, एक रिनोन्ड ब्रांड है, नॉन चाइनीज है और डेटा हमारा सिक्योर रहेगा और उसके लिए हम पैसे देते हैं। नो डाउट samsung यहाँ पर थोड़ी बहुत कटौती करती है, जैसे कि थोड़ी बहुत नहीं बहुत ज्यादा कटौती करती है, जैसे बिल्ड क्वालिटी में चिपसेट्स बहुत आपको कम वाले लो लेवल के देते हैं, नॉक सिक्योरिटी ये सब के नाम पे कि भाई हम ये दे रहे हैं हार्डवेयर बेस्ड, सारी चीजें सही है। लेकिन जब बात आती है कि यही चिपसेट यही कॉन्फ़िगरेशन मुझे पंद्रह सोलह हजार में मिल रहा है, मैं इसका ट्वाइस अमाउंट samsung को दे रहा हूं, मतलब तीस हजार रुपए जो सोलह हजार में मिल रहा है वो मैं उसके लिए तीस हजार रुपए पे कर रहा हूं। तो कहीं ना कहीं जब ऐसी प्रॉब्लम्स आती है तब सवाल उठता है कि samsung यहां पर अपने कंज्यूमर को कहीं ना कहीं चीट कर रहा है। तो मुझे लगता है कि Samsung needs to fix this, और samsung को इस चीज को एक्नॉलेज करना चाहिए कि भाई उनके चिपसेट्स में कोई तो ऐसी कंपोनेंट है जो कि इस प्रॉब्लम को बार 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 ये क्रिएट कर रहा है।
Not from today, from past ten years. अगर हम samsung ग्रैंड से लेकर के अभी तक देखें तो सारे majority of the budget centric phones में ये प्रॉब्लम दिखी है हमें, जहां पर फोन हैंग होता है, स्टक होता है, रिस्टार्ट हो जाता है, कई बार बूट बूट लूप में अटक जाता है। मतलब बहुत अलग अलग तरह की चीजें जो कि बिल्कुल भी हम samsung से उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो I believe अगर मैंने तीस हजार रुपए दिया है तो मुझे इस चीज का जवाब चाहिए, और आप इसके बारे में क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि samsung के लिए सबसे बड़ी चुनौती है ये बीस पच्चीस तीस हजार रुपए तक के सेगमेंट में। This needs to be fixed because we are paying you Samsung, और भी छोटा मोटा अमाउंट नहीं, अच्छा खासा अमाउंट दे रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और कहीं ना कहीं आपका डाउट क्लियर हुआ होगा कि ये सारी चीजें किस वजह से हो रही है। वीडियो पसंद आया तो बिना लाइक किए मत जाइएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिए, ऑल नोटिफिकेशंस पे जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि मैं ऐसे मजेदार वीडियोस आप लोगों के लिए हर रोज लेकर के आते रहते हैं। तो ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।